बड़े देश तो छोड़ी दीजिए आज कल छोटे छोटे देश भी चीन को घसीटने में लगे हुए हैं हाली में आपने देखा होगा कि जहां चीन बोलता रहा पर भारत ने चीन की मदद पर ध्यान नहीं दिया उल्टा चीन के कट्टर ताइवान की एक छोटी सी मदद बड़ा काम कर गई है यहां हुआ ये कि चीन ये सोच रहा था कि वो रूस के साथ मिलकर रूसी वैक्सीन इस पूतनिक वी को चीन में बना कर दुनिया भर में वावाई लूटेगा पर रूस ने चीन से वो भी चीन लिया दरसल इस पूतनिक वी वैक्सीन की मांग बढ़ने के साथ ही इसकी आपूर्थी सुनिश्यत करने के लिए रूस चीनी कंपनियों के साथ संपर्ग में था हाली में दोनों देशों ने 26 क्रोड डोज वैक्सीन के उत्पादन के लिए चीनी कंपनियों के साथ 3 समझाते करने का भी ऐलान किया था अब इतना सब होने के बाद चीन ये सोचने लगा था कि वो वैक्सीन प्रोडक्शन के मामले में भारत को पीछे छोड़ते वे आगे निकल जाएगा पर चीन के इन सपनों पर रूस ने ही पानी फियर दिया है दरसल रूस ने चीन से भी बड़ा कॉंट्रेक्ट अब भारत को दे दिया है यहां रूस भारत के साथ मिलकर इस पूतनिक वी के प्रोड़क्शन अब 7 मिलकर करना चाता है इसके लिए भारत में 5 फार्मा कंपनियों द्वारा इस पूतनिक V वैक्सीन को बनाया जाएगा और सालाना 850 मिलियन याने की 85 करोर खुराक का उत्पादन किया जाएगा यहां हम आपको बता दे कि ये कॉंटर्ट अब तक का सबसे बड़ा कॉंटर्ट है वहीं RDIF के कारिकारी अधिकारी किरिल दिमेत्रिव ने कहा है कि हमारी वैक्सीन 10 देशों के 20 उत्पादोकों के साथ पार्टनर्शिप में है जिसमें ग्लैन फार्मा, हैटिरो बायर फार्म यहां हम आपको बता दे कि इस पूतनिक V वैक्सीन को 60 देश मंजूरी भी दे चुके हैं इसमें UAE, बेलारूस, साइबेरिया, बोलीविया, अर्जंटिना, वेनिज्वेला, फिलिस्तीन, अलजीरिया, तुर्कमेनिस्तान और पेरागवे शामिल है और इस वैक्सीन का नाम रूस की पहली सेटलाइट इस पूतनिके नाम पर रखा गया है, अब यहां पर रूस की इन वैक्सीन से भारत आने से भारत में वैक्सिनेशन की प्रक्रिया तेज होगी, जो कोरुना को हराने में कारगर साबित होगा, और इन वैक्सीन के करण दोनों देशों के संबंद औ और भी जादा मजबूत होंगे जो जाहिर सी बात है चीन तो पचा नहीं सकेगा